आप जिस प्रकार के वीडियोस बनाते हैं उस प्रकार की जो आपकी चैनल कैटेगरी है वो कौन सी कैटेगरी के अंदर आएगी, ये पूरी डिटेल से बताने वाला हूँ। लास्ट एंड तक रहिए, जो लास्ट की जो ट्रिक है ये आपको जानना बहुत ज़रूरी है। दोस्तों इससे पहले मैंने इस प्रकार के दो वीडियो है वो अपलोड कर रखे हैं, लेकिन उसके बावजूद भी उन वीडियो पे comment आती है कि सर मैं इस तरह के वीडियोज़ बनाता हूँ तो मेरे वीडियो की कैटेगरी क्या होगी, और यहाँ तक comment आता है कि कोई बंदा पढ़ा रहा है यूट्यूब के ऊपर और वो पूछ रहा है कि सर मैं यूट्यूब पे पढ़ाता हूँ तो मेरी कैटेगरी क्या होगी। देखिए ये नॉर्मल सी चीज़ें हैं, अगर इनका भी आपको नहीं पता है तो आपका यूट्यूब पे आने का और वीडियो देखने का कोई भी सेंस नहीं बनता है, क्योंकि ये नॉर्मली चीज़ है। कोई अलग हटके वीडियो बना रहा है वो अगर ये पूछे कि मेरी के, वीडियो की कैटेगरी क्या होगी तो वहाँ पर समझ में आता है। अब एक बंदा पूछ रहा है कि मैं मोबाइल जो लॉन्च होते हैं, नए जो लॉन्च होते हैं मोबाइल, उनके बारे में बताता हूँ कि इस मोबाइल में आपको क्या मिलता है, कितने जीबी रैम मिलती है और इसकी प्राइस क्या रहने वाली है, कौन सी कंपनी का मोबाइल लॉन्च हुआ है, तो मेरे वीडियो की कैटेगरी क्या होगी। जाहिर सी बात है इत-, यूट्यूब के ऊपर इतने वीडियो, अ, चे-, यूट्यूब चैनल है जो मोबाइल से रिलेटेड वीडियोज़ है वो बनाते हैं, और यहाँ तक कि मैं YouTube की टिप्स एंड ट्रिक्स बताता हूँ तो मेरी वीडियो कैटेगरी क्या होगी। देखिए नॉर्मल नॉर्मल सवाल है, या तो आप वीडियो को पूरा नहीं देखते हैं या फिर आप सिर्फ और सिर्फ वीडियो को स्टार्ट किया, नीचे जाके comment बॉक्स में और comment कर देते हैं कि मेरे चैनल की जो कैटेगरी है वो क्या रहने वाली है। फिर भी अगर आपको दो वीडियो के अंदर समझ में नहीं आया तो आज ये तीसरा वीडियो है, तीसरे वीडियो के अंदर मैं आपको डिटेल से समझा दूंगा और एक ट्रिक भी आपको बताने वाला हूं कि आप जिस प्रकार के वीडियोस बनाते हैं उस प्रकार की जो आपकी चैनल कैटेगरी है वो कौन सी कैटेगरी के अंदर आएगी, ये पूरी डिटेल से बताने वाला हूं। लास्ट एंड तक रहिए, जो लास्ट की जो ट्रिक है ये आपको जानना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि इसी ट्रिक के अंदर आप डिफाइन कर पाएंगे अपने चैनल को कि हमारा जो चैनल है इस प्रकार के जो और चैनल है वो कौन सी कैटेगरी में है। तो आपको कहीं भी पूछने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी कि मैं इस प्रकार के वीडियोस बनाता हूं तो मेरे जो चैनल की कैटेगरी है वो क्या होगी। तो चलिए ये जो बताने वाला हूं लैपटॉप की स्क्रीन पे बताने वाला हूं, और तो चलिए अब चलते हैं हम लैपटॉप की स्क्रीन के ऊपर और यहाँ देखते हैं कि सबसे पहले आपको क्या करना होगा। देखिए लैपटॉप की स्क्रीन पे आ चुके हैं। अब सबसे पहले तो आपको एक तरफ तो YouTube को ओपन करके रखना है। एक तरफ आपने YouTube open करके रख लिया, दूसरी तरफ YouTube के ऊपर सबसे पहले देखिए आपको लॉगिन करने की कोई ज़रूरत नहीं, आप YouTube ऐसे ही ओपन करके रख सकते हैं। अब YouTube के ऊपर देखिए क्या दे रखा है कि YouTube पे जो कैटेगरीज हैं वो कुछ नॉर्मली यानी पंद्रह कैटेगरीज दे रखी हैं, जिसमें वो ऑटोज एंड व्हीकल है, कॉमेडी है, एजुकेशन है, एंटरटेनमेंट है, फिल्म एंड एनिमेशन है, गेमिंग है, how to style है, म्यूजिक है, न्यूज एंड पॉलिटिक्स है, नॉन प्रॉफिट एंड एक्टिविज्म है और पीपल एंड ब्लॉग है। और इसके बाद में नीचे दे रखी है science, technology, sport, travel and events, pets and animal. तो देखिए दोस्तों, एक चीज़ मैं यहाँ पे क्लियर कर देता हूँ कि ये जो पंद्रह कैटेगरीज के नाम दे रखे हैं, इससे सीधा का सीधा यहाँ पे पता लगाया जा सकता है कि इसमें कौन कौन से वीडियो आएंगे। देखिए, एक पहले तो मैं आपको थोड़ा थोड़ा समझा देता हूँ, उसके बाद में वो ट्रिक बताने वाला हूँ कि आपको कैसे अपने चैनल के बारे में देखना है कि कौन सी कैटेगरी में मेरा चैनल आएगा। ऑटो एंड व्हीकल, देखिए ऑटो एंड व्हीकल से साफ साफ पता चलता है कि जो गाड़ी मोटर के वीडियोज हैं, चाहे बाइक स्टंट हो गया या फिर गाड़ी मोटर के पार्ट्स के बारे में आप बता रहे हैं, किसी गाड़ी का आप रिव्यू कर रहे हैं नई गाड़ी का, तो इस जो मतलब कि ट्रांसपोर्ट किससे संबंधित जितने भी वीडियोज हैं वो ऑटो एंड व्हीकल में आते हैं। दूसरा कॉमेडी का है, कॉमेडी से पता लगता है कि किस प्रकार के जो वीडियोज हैं वो इस कैटेगरी के आएंगे। इसके बाद में एजुकेशन, आप पढ़ा रहे हैं, एजुकेशनल नॉलेज कुछ दे रहे हैं तो वो एजुकेशन में आ जाए। इंटरटेनमेंट, कॉमेडी का भी इंटरटेनमेंट में आप रख सकते हैं, कुछ ड्रामा है, कुछ नाटक है, इस प्रकार के वीडियोज वो इंटरटेनमेंट में आते हैं। Film and animation, animation videos आप देखते हैं, कार्टून वीडियोज़ आप देखते हैं, और फिल्म कुछ कुछ जो मूवी के क्लिप होती हैं वो एनिमेशन और फिल्म के अंदर आ जाते हैं। गेमिंग, साफ साफ पता लग रहा है कि अगर आप गेमिंग करते हैं, गेम खेलते हैं, लाइव रिकॉर्ड करते हैं या रिकॉर्डिंग करके आप वीडियोस डालते हैं, गेमिंग में आएगा आपका। How to style, कुछ सिखा रहे हैं आप, how to वाले वीडियोज आएंगे। म्यूजिक, साफ साफ पता लग रहा है कि म्यूजिक। न्यूज़ एंड पॉलिटिक्स, साफ साफ पता लग रहा है कि पॉलिटिक्स की जो न्यूज़ है, किसी भी प्रकार की न्यूज़ है या फिर पॉलिटिक्स के जो न्यूज़ आती है वो इसमें आएगी। और इसके बाद में non profit activism, people and blog, pets animal, science technology, sports, travel and events, सारी की सारी जो कैटेगरीज है इनका पता लग रहा है यहाँ पर कि कौन कौन से वीडियोज आने वाले हैं। अब लोग क्या पूछते हैं, लोग ये पूछते हैं कि सर मैं स्टेटस डालता हूं तो स्टेटस किस कैटेगरी में आएगा। ये चीज देखिए, कैटेगरी तो यूट्यूब के ऊपर पंद्रह ही दे रखी है, लेकिन जो वीडियो बनाने की कैटेगरी है वो तो कोई सौ के पार जा चुकी है, यानी कि सौ प्रकार के वीडियोज है वो यूट्यूब के ऊपर बनते हैं। तो सभी की अलग अलग कैटेगरी तो हो नहीं सकती है, यानी पंद्रह कैटेगरी में से ही हमें अपने चैनल को चुनना होगा। अब वो कैसे चुनना होगा, एक चीज़ आपको बताता हूँ। आपको सबसे पहले गूगल क्रोम में आना है और वहाँ पर आपको सोशल ब्लेड नाम से एक वेबसाइट, जो एक वेबसाइट यूट्यूब के लिए काम करती है, आपको पता है सोशल ब्लेड का, सभी को पता है। इस सोशल ब्लेड की वेबसाइट पे आना है और यहाँ पर जो पहली वेबसाइट है इसको ओपन करना है।
ध्यान से सुनना है, ये वो ट्रिक है मैं आपको बता रहा हूँ। अब आपको देखिए यहाँ पर क्या करना है, आप किस प्रकार के वीडियोज बना रहे हैं, आप किस प्रकार के वीडियोज बना रहे हैं ये आपको यहाँ पर YouTube पे आके सर्च करना है। यहाँ सर्च करना है आप किस प्रकार के वीडियोज बना रहे हैं। जैसे मान लीजिए आप व्लॉग बना रहे हैं तो आपको सर्च करना है कि YouTube के ऊपर व्लॉग, हमारे जैसा व्लॉग कौन बना रहा है। तो व्लॉग जैसे सौरभ जोशी व्लॉग, सौरभ है वो व्लॉग बनाते हैं। तो यहाँ पे फिल्टर में आके आपको चैनल पे आ जाना है। इस तरह आपको चैनल पे आना है। अब देखना है सौरभ जोशी का जो चैनल है वो ये है, ठीक है। जो चैनल कौन सा है सौरभ जोशी का, वो ये। अब इस नाम को आपको कॉपी करना है, यहाँ से, यहाँ से नाम को कॉपी करके सोशल ब्लेड की वेबसाइट पे आके यहाँ आपको इसको पेस्ट कर देना है। पेस्ट करने के बाद में सर्च करना है, ठीक है। जैसे ही आप सर्च करेंगे तो सौरभ जोशी का जो चैनल है वो ओपन हो जाएगा। अब आपको कुछ ऊपर एक चीज़ दिखाई दे रही है, upload, subscribers, video and view, country, channel type. अब चैनल टाइप देखिए यहाँ पर क्या दे रखा है, पीपल, ठीक है। अब अपने YouTube channel में देखना है, ये देखिए ये रही वो जो कैटेगरी है वो, यानी व्लॉग चैनल की जो कैटेगरी है वो ये है पीपल एंड व्लॉग्स। इसके बाद में देखिए दूसरा, अगर आपका कोई चैनल है, मान लीजिए आपका कोई रेसिपी का चैनल है, तो मैं यहाँ पर एक बड़ा चैनल लगा लेता हूँ, निशा मधुली का चैनल है जो कि एक बहुत बड़ा चैनल है, ये लगा लेता हूँ। तेरह मिलियन सब्सक्राइबर है। इसके ऊपर आपको क्लिक करना है एक बार। क्लिक करने के बाद में यहाँ पर देखिए इस नाम को कॉपी करना है। कॉपी करने के बाद में वहीं हमें आना है इस वेबसाइट पे और ऊपर यहाँ पे सर्च में इसको कॉपी कर देना है और सर्च कर लेना है। जैसे यहाँ पे सर्च करेंगे आप तो नीचे आएंगे, यहाँ देखिए चैनल टाइप how to, क्योंकि रेसिपी का जो चैनल है तो पर्टिकुलर एक कैटेगरी यूट्यूब पे नहीं दे रखी है रेसिपी नाम से। तो ये जो चैनल how to, इतना बड़ा चैनल how to में आ रहा है, तो आपको क्या दिक्कत है how to में करने की? आप अपना चैनल है how to में ले सकते हैं। इसके बाद में कुछ लोग पूछते हैं सर स्टेटस का चैनल है वो किस नाम से आएगा? तो देखिए स्टेटस का चैनल है वो म्यूजिक के नाम से आएगा। अब देखिए जो मेडिकल, कुछ मेडिकल के लिए भी पूछ रहे हैं कि मेडिकल का चैनल किस में आएगा, तो आपको किसी डॉक्टर का जो चैनल है वो देखना है और उसके बाद में सोशल ब्लेड पे जाके आपको वहाँ पे पेस्ट कर देना है उस लिंक को और फिर देखना है वो चैनल किस कैटेगरी में, बड़ा चैनल किस कैटेगरी में है वो ही आपको देखना है। स्टेटस वीडियो का चैनल देख लेते हैं एक बार। देखिए इसमें बहुत सारे, एक बार चैनल इस आपको फिल्टर में आना है, चैनल नहीं मिलता आपको तो फिल्टर में आना है। फिल्टर में आने के बाद में आपको जो ज़्यादा सब्सक्राइबर हैं वो चैनल उठाना है।
मान लीजिए ये फोर्टी थाउजेंड सब्सक्राइबर है तो इस चैनल को उठाते हैं, चलिए, और यहाँ से इसको कॉपी करते हैं। ये कॉपी किया और इस वेबसाइट पे आ जाते हैं। वेबसाइट पे आने के बाद में यहाँ से पेस्ट कर देते हैं और सर्च करते हैं। अब ये चैनल है, क्योंकि स्टेटस डालते हैं तो स्टेटस में म्यूजिक आता है, तो ये चैनल है तो म्यूजिक में आएगा, ये कैटेगरी म्यूजिक में आएगी। इस प्रकार से आप अपना जो चैनल है उसके बारे में पता लगा सकते हैं कि जो चैनल हम जो वीडियोस डाल रहे हैं उस प्रकार के जो चैनल है वो कौन सी कैटेगरी में है ऑलरेडी। वैसे आप कहीं पे भी वीडियो देख लीजिए पूरे यूट्यूब के ऊपर एक एक कैटेगरी आपको कहीं भी नहीं मिलेगी। ये जो पंद्रह कैटेगरी है, इसी पंद्रह कैटेगरी में से आपको अपनी जो कैटेगरी है वो चूज करनी है। चूज करने का तरीका मैंने आपको बता दिया है कि कैसे आप अपने चैनल की जो कैटेगरी है वो चूज कर सकते हैं। तो ये था ये वीडियो कैटेगरी के बारे में। मुझे लगता है अब आपको पूरा का पूरा समझ में आ गया होगा कि किस तरह से चैनल कैटेगरी चूज करते हैं, कौन सी कैटेगरी किस चैनल पर आएगी। तो दोस्तों आज के लिए इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं एक और नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर। Jai Hind, वंदे मातरम।